हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel tech digital Aryan में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं UCO Bank का AEPS के बारे में कि UCO Bank का जो है ट्रांजैक्शन किसी भी पोर्टल पर नहीं हो रहा था, एक दो पोर्टल पर ही होता था, वो आपको चाहे इंस्टेंट पे हो गया चाहे आईसीपी डिजिटल टेक्नोलॉजी। और अभी जो है UCO Bank का जो है अपडेट जो है सारे पोर्टल पे कर दिया गया है। मैं आपको बता दूं कि आपके पास जो भी कंपनी का आईडी AEPS यूज करते हैं, वो चाहे Paynearby हो, चाहे Spice money हो, चाहे रेनेट हो, चाहे रेली पे यानी RNFI हो, चाहे आप हमसे फ्रिटवेयर लिए हो, कोई भी कंपनी का आप AEPS यूज कर रहे हो, उसमें मैक्सिमम टू मैक्सिमम जो है UCO Bank का ट्रांजैक्शन जो है होना स्टार्ट हो गया है और ये कल से स्टार्ट हो गया है। तो अब आपको दूसरी आईडी लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। पहले आपके पास जो भी आईडी पड़ी है पहले उसमें चेक कर लें कि UCO Bank आ रहा है कि नहीं। मैक्सिमम जो है सभी पोर्टल पर UCO Bank एक साथ लाइव कर दिया गया है, किसी एक पोर्टल पर पहले लाइव नहीं किया गया, सब पे एक पोर्टल पर लाइव कर दिया गया। और ये जो है कल ही के डेट में अपडेट हो गया है, सारे पोर्टल पे अपडेट हो चुका है और सब पे UCO Bank का ट्रांजैक्शन अब स्मूथली हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, सारे पोर्टल पे ये वर्क कर रहा है। ठीक है, तो कोई भी आईडी लेने से पहले आप पहले सोच ले, पहले देख ले कि आपके पोर्टल पे वो है या नहीं, क्योंकि बहुत लोग जो है इसी के कंडीशन में आईडी ले रहे थे कि सर हमको केवल यूको के लिए एक ट्रांजैक्शन के लिए एक अलग आईडी दे दीजिए। तो अब आपको ये प्रॉब्लम दूर हो गया होगा कि UCO Bank का जो है अब आपको उसी पोर्टल पर ट्रांजैक्शन मिल जाएगा जो पोर्टल आप यूज करते हैं। एक बार ज़रूर चेक कीजिए और बताइए कि आप जो पोर्टल यूज़ करते हैं उसमें अभी UCO Bank लाइव हुआ या नहीं। मेरे ख्याल से सब पे UCO Bank लाइव हो गया है। मैंने RNFI में भी देखा, Paynearby में भी देखा लाइव है और Spice money भी मैंने देखा लाइव है, और फिटवेयर का जो AEPS मैंने डिवाइड किया बहुत लोगों को, उसमें भी जो है UCO Bank का लाइव हो चुका है। तो अब आप UCO Bank का ट्रांजेक्शन कीजिए, स्मूथली ट्रांजेक्शन कीजिए। बस यही आपको इस वीडियो में बताना था। मिलते हैं किसी नए वीडियो में। अगर आप कोई भी आईडी लेना चाहते हैं, मिनिमम प्राइस पर लेना चाहते हैं, लो प्राइस पे अच्छे कमीशन के साथ जुड़ना चाहते हैं, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। Tech Digital Aryan का WhatsApp नंबर नीचे दिया गया, आप हमको WhatsApp या Call कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डे, गुड बाय।